Hello everyone, welcome to this channel once again. Today's topic is filter function in google sheets. Let's move to google sheet. यह एक sample data बना रखा है, city build-up product cost, quantity sale cost year month etc. और नीचे यहां तक data है, 18,000 plus data है, 18,000 से ज्यादा record है, इसको अठा देते हैं भी, यह header copy कर लेते हैं, यह filter function google sheet की specialty है, और यह filter function भी काफी powerful है, काफी simple भी है, लगा के देखते हैं, is equal to filter, tap दबा देंगे, यह तो bracket start कर देंगे manually, range select करते हैं, filter range, यहां से लेके, यहां तक, comma, सबसे पहले range select, range select करना होगा, उसके बाद condition 1, condition 2, condition 3, ऐसे multiple condition दे सकते हैं, इस data से, इस range से या इस data से, हम निकालते हैं, जिनकी quantity 3 से ज़्यादा हो, वह quantity आए, 5 से ज़्यादा कर देते हैं, तो उस quantity वाले range को select करना होगा, condition के लिए, अब इसमें greater than 5 कर देते हैं, और bracket close, अच्छा, यह header copy हो गया, यहां पे 2 कर देते हैं, टू कर देंगे, तो header नहीं आएगा, यह देखें, यह सारे quantity, 5 से ज़्यादा quantity है, चेप कर लेते हैं, फिल्टर लगा के, यह देखें, 6, 8, 9, 10, greater than 8 लगा के देखते हैं, तो greater than 8 आज़ा है, यह सारे 8 से ज़्यादा quantity, हम इसको new seat में लगा के देखते हैं, इसको आठा के, यह filter यहां पे, पहले इसका header copy कर लेते हैं, अभी हमने example में यहां पही किया था quantity, यह number है, अभी आगे और करते हैं, text में करके देखते हैं, और date में भी करके देखते हैं, is equal to filter, tab, tab button दबा देंगे, यह तो manually bracket start कर देंगे, then range, header हमने पहले ले लिया था, इसलिए A2 से select करेंगे, क्योंकि यहां पे header हमने पहले ले लिया, select करते हैं, यह हो गया range select, उसके बाद condition, अभी दो condition डालके देखते हैं, दो condition में क्या हो सकता है, year 2019 और 2020, हम लेकर आते हैं, 2020 में quantity greater than 5, पास से ज्यादा, only 2020 year में, जो sale हैं, उन data को लेकर आते हैं, पहला condition, कुछ भी रख सकते हैं, या तो यह रख लीजिए, या तो यह रख लीजिए, जैसे अभी लेते हैं, year वाला condition, यहां पे होगा, is equal to 2020, 2020 हो गया, अब quantity है, greater than 5, 5 से ज्यादा के quantity, bracket close, यह सारे आ गये, चेक कर लेते हैं, year में 2020, और quantity में greater than 5, 5 से ज्यादा है, अब तीन condition लगा के देखते हैं, 2020 में, only 5 मंत में greater than 5 quantity वाले, जो sale हैं, वो सारे record लेकर लेकर आना है, तो अब मन्त वाले, is equal to, फेब टेक्स्ट है, इसलिए double condition के बीच में फेब लेक देंगे, bracket close, यह देखें, only 5 मंत के आगे, और ऐसे multiple condition भी दे सकते हैं, एक और condition डाल देते हैं, किसी एक particular city का देखते हैं, a2 से लेकर, a1, 8, 4, 6, 2, is equal to Delhi, डेली का देखते हैं, यह देखें, only daily के आगे, four condition लगा के देखां हमने, इससे भी आगे एक और condition लगाते हैं, 2020 में greater than five quantity, feb मंत में, only daily city में, 15 feb के बाद के sale, वो आजाए, comma, update select करते हैं, यह तो manually डाल देंगे, यहाँ पे b2 से लेके, b18462, यह हमारा range है, अब यहाँ पे करते हैं, greater than, directly date डालने पे, यह accept नहीं करेगा, क्योंकि वो text नमजता है, इसके बारे में, जादे detail में हो सकता हैं, आने वाले वीडियोज में बताऊँगा, अभी date value, date value, bracket में, 2020, 215, greater than, date value, यह बीना date value के, यह accept नहीं करेगा, क्योंकि यह text नमजता है, greater than date value, यह कर देंगे, फिर एक bracket और close, enter, यह देखे, आगया, 2020 में, February मन्त में, greater than 5 quantity, in daily city, after 15 February, क्या data यह filter हो के आगया, हमने total filter condition दिये, 1, 2, 3, 4, 5, यह date का, date का condition, city का condition, month का condition, यह quantity का condition, यह year का condition, यह यह नमबर हो गया, बाइक ही यह text हो गया, यह date का function, इसको delete करते हैं, एक बाइमांट वाइज भी लेकर आते हैं, is equal to filter, select कर लेते हैं, A2 से लेकर, फिर condition, condition, condition less than करके देखते हैं, less than 25, यह नमबर हो गया, sales cost जो है, वो पच्चिस सो से, less than, less than 25, पच्चिस सो से कम के rate वाले आगए, filter हो के, mouse है और keyboard है, ओके गाईज, आज हमने देखा, filter के त्रू, text में, number में, और date में, आज हमने देखा filter condition, numbers को filter करना, text को filter करना, or date को filter करना, or single condition, and multiple condition, say filter करना, I hope your video काफी वालफूल रहोगी, see you in the next video, happy learning.